Hare Krishna, Radhe Radhe, welcome to happy life with Kanha ji. Happy life with Kanha ji की इस नई वीडियो में मैं शिवानी आ गई हूँ और इस वीडियो में हम एक ऐसे विषय के साथ, एक ऐसे प्रश्न के साथ आए हैं जो बहुत से लोगों के मन में होता है। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं धन्यवाद देना चाहूँगी उन लोगों को जो happy life with Kanha ji की इस हैप्पी फैमिली का हिस्सा बन चुके हैं। कान्हा जी की इस हैप्पी फैमिली में साठ हज़ार से अधिक लोग सम्मिलित हो चुके हैं। तो आप भी अगर कान्हा जी की हैप्पी फैमिली का हिस्सा बनना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके आप भी कान्हा जी की हैप्पी फैमिली में शामिल हो सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अक्सर कुछ लोगों का मैसेज आता है, कमेंट्स में भी बहुत से लोग पूछते हैं कि हमें सपने में कान्हा जी, लड्डू गोपाल जी दिखाई दे रहे हैं, तो इसका क्या मतलब है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी विषय को लेंगे और केवल कान्हा जी ही नहीं और भी कुछ भगवान जी के विषय में जानेंगे कि अगर वे सपने में दिखाई दें तो इसका क्या अर्थ है, क्या इंडिकेशन है, क्या संकेत हमें देना चाहते हैं भगवान। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात हमारे कान्हा जी की। कुछ लोगों को सपने में कान्हा जी का विग्रह दिखाई देता है इस तरह से कि जैसे वे उनकी सेवा कर रहे हैं, कान्हा जी को नहला रहे हैं, भोग लगा रहे हैं, या फिर किसी ना किसी रूप में कान्हा जी उनके घर आ रहे हैं। कोई उनके घर आता है, उन्हें कान्हा जी का विग्रह देकर चला जाता है। जब इस तरह से कान्हा जी सपने में आए तो समझ लेना चाहिए कि कान्हा जी आपकी सेवा से, आपकी प्रार्थना से बहुत खुश हैं, बहुत प्रसन्न हैं और आपसे कांटेक्ट करना चाह रहे हैं, किसी ना किसी रूप में आपके घर आ रहे हैं। प्रसन्न मुद्रा में जब कान्हा जी सपने में दिखाई दे जाएं तो मतलब ये है कि जीवन में सकारात्मकता आने वाली है, सारी मुश्किलें ख़त्म हो जाएंगी, सारे झंझट ख़त्म हो जाएंगे, सब विपत्तियां ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि कान्हा जी ने हाथ जो थाम लिया है। लेकिन साथ साथ ही कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्हें सपने में लड्डू गोपाल जी का या कान्हा जी का स्वरूप जो है वो बड़े ही विचित्र स्वरूप में दर्शन होता है। जैसे कि उनके कान्हा जी खो गए हैं, गिर गए हैं, गिरकर खंडित हो गए हैं। इस तरह की विचित्र घटनाएं उन्हें अपने कान्हा जी के साथ, उन्हें अपने लड्डू गोपाल जी के साथ घटित होते हुए दिखाई देती हैं। सपने में अब इन चीज़ों का क्या मतलब है? क्या उनके कान्हा जी पर कोई संकट है? क्या उनके लड्डू गोपाल जी मुश्किल में हैं? नहीं, लड्डू गोपाल जी तो खुद संकट हरता है, उन्हें कैसी मुश्किल। लेकिन जिन लोगों को ऐसा सपना आया है जिसमें उनके लड्डू गोपाल जी मुश्किल में दिखाई दे रहे हैं, खंडित दिखाई दे रहे हैं, गिर गए हैं, उनके घर परिवार पर कोई मुश्किल, कोई संकट आने का संकेत सपने के माध्यम से कान्हा जी देना चाहते हैं।
लेकिन यहाँ पर आपके मन में एक सवाल आया होगा कि अगर संकट हमारे ऊपर है, हमारे घर के ऊपर है, तो हमें अपने कान्हा जी क्यों गिरे पड़े नजर आ रहे हैं? क्यों खंडित अवस्था में हमें कान्हा जी नजर आ रहे हैं? क्योंकि मेरे भाई, कान्हा जी जिस घर में रहते हैं, जिस परिवार में रहते हैं, उसे अपना मान लेते हैं। और अगर परिवार पर कोई संकट हो, कोई मुसीबत हो, तो परिवार के सारे सदस्य उससे प्रभावित होते हैं। और कान्हा जी तो हर क्षण अपने परिवार की रक्षा करते हैं। परिवार पर आने वाले संकट को कभी-कभी तो कान्हा जी सच में अपने ऊपर झेल जाते हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो इस बात पर यकीन करना बहुत मुश्किल है, लेकिन आपने कमेंट्स में पढ़ा होगा कि हमारे कान्हा जी सच में गिर गए हैं और उनका हाथ टूट गया है या पैर टूट गया है, कान्हा जी खंडित हो गए हैं गिरकर। तो ऐसा अचानक क्यों हो जाता है? कान्हा जी को आप बहुत समय से उनकी सेवा कर रहे हैं, वो कभी गिरते नहीं और अचानक से एक दिन गिर जाते हैं और इस तरह से खंडित भी हो जाते हैं। जबकि कान्हा जी का विग्रह अष्ट धातु का या पीतल का बना हुआ होता है, मिट्टी का तो नहीं होता कि अचानक से गिर गया और टूट गया। फिर अचानक ऐसा क्यों हो जाता है? वो इसलिए क्योंकि कान्हा जी परिवार पर आने वाले संकटों को, उनके ऊपर आने वाली मुश्किलों को अपने ऊपर ले लेते हैं। ऐसा ही कुछ रत्नों के बारे में भी होता है। जो स्टोन हम पहनते हैं, मूंगा, मानिक, मोती, इनके बारे में भी यही कहा जाता है, यही माना जाता है कि जो लोग सच्चे रत्नों को पहनते हैं, नकली नहीं, सच्चे रत्न, रत्न उनकी हर विपत्ति, हर मुश्किल से रक्षा करते हैं। ठीक इसी तरह से हमारे कान्हा जी भी अपने सच्चे भक्तों की हर विपत्ति से रक्षा करते हैं। तो ये तो हुई कान्हा जी की बात, लेकिन अगर अन्य कोई भगवान सपने में दिखाई दे, हमें सपने में दर्शन दे, तो इसका क्या अर्थ है? देखिए, कलयुग में दैवीय शक्तियाँ हम इंसानों को सीधे दर्शन नहीं देती। ऐसे में अगर भगवान को हमसे कांटेक्ट करना है, हमें कोई संकेत देना है, वो हमें कुछ समझाना चाहते हैं, तो वे सपने के माध्यम से हमें अपनी उपस्थिति का एहसास कराते हैं। भगवान का सपने में दर्शन होना हमारे जीवन में सकारात्मक भाव को लेकर आता है। हमें ऐसा महसूस कराता है कि भगवान हर पल, हर क्षण हमारे साथ हैं, हमारे बिगड़े काम बनने वाले हैं और हम उस काम को पॉजिटिविटी के साथ करते हैं और अधिकतर सफल भी होते हैं। अब जैसे कि आपको सपने में हनुमान जी के, वीर बजरंग बली के दर्शन हो जाएं, तो इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि हमारे शत्रुओं की, हमारे दुश्मनों की, जो हमें परेशान कर रहे हैं, ऐसे लोगों की लंका जलने वाली है, मतलब उनसे हमें निजात मिलने वाली है। हनुमान जी का सपने में दर्शन किसी भयंकर रोग से भी छुटकारा मिलने का संकेत देता है। और ये बात मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, ये केवल सुनी सुनाई या कहने भर की बात नहीं। अगर हनुमान जी सपने में दर्शन दे जाएं तो या तो आपको किसी रोग से मुक्ति मिलने वाली है और या फिर किसी शत्रु से मुक्ति मिलने वाली है।
इसी तरह से अगर सपने में माता लक्ष्मी और विष्णु भगवान के दर्शन मिल जाएं तो समझ लीजिए कि आपका राजयोग शुरू होने वाला है। माता लक्ष्मी के दर्शन बहुत ही कम लोगों को सपने में होते हैं, लेकिन जिन्हें हो जाएं उनके तो बस दोनों हाथों में क्या बल्कि मुंह में भी लड्डू ही लड्डू। इस तरह से किसी भी भगवान के आपको सपने में दर्शन हो जाएं, सपने में भगवान आपको प्रसन्न मुद्रा में दिखाई दें, तो समझ लीजिए कि भगवान का आपके जीवन में प्रवेश होने वाला है या प्रवेश हो चुका है। ये प्रवेश किसी भी रूप में हो सकता है। कोई मेहमान आपके घर में आया है, कोई दोस्त या मित्र आपके जीवन में आया है, पड़ोसी आया है घर के आसपास कोई, या फिर आपके घर में किसी शिशु का जन्म हुआ है। पशु पक्षी के रूप में भी भगवान जीवन में प्रवेश करते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पर एक बहुत ही विशेष बात है कि अगर सपने में आपको कान्हा जी के या किसी भी अन्य भगवान के दर्शन हो जाएं या भगवान आपको कोई संकेत दें, तो ये बात हमें किसी को भी नहीं बतानी चाहिए। इसे हमें पूर्णतः गुप्त रखना चाहिए। अपने पारिवारिक सदस्यों को भी इस बात को नहीं बताना चाहिए। अपने गुरु को छोड़कर सपने में भगवान के दर्शन की बात किसी से भी शेयर नहीं करनी चाहिए, वरना जो शुभ परिणाम भगवान की कृपा से हमें मिलने वाले हैं वो नहीं मिल पाते। तो अगर आपको भी सपने में भगवान के दर्शन हो जाएं, कान्हा जी के दर्शन हो जाएं, तो इसे सकारात्मकता के साथ लें और विश्वास करें कि भगवान का सानिध्य आपको शीघ्र ही मिलने वाला है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो या इससे आपके मन के कुछ प्रश्नों का उत्तर मिला हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और हाँ, अगले प्रश्न के उत्तर के लिए Happy Life With Kanha ji को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you. Hare Krishna, Radhe Radhe.